पंद्रह साल की ये लड़की अपने पिता के बेडरूम में एक दूध का गिलास लेकर के जाती है। ये देखकर उसका पिता खुश हो जाता है और मन ही मन ये सोचने लगता है कि चलो अब मेरी बेटी जवान हो गई है, मेरा ख्याल तो रख ही सकती है। फिलहाल वो दूध पीकर आराम करने लगता है कि उसकी बेटी तब तक अपने बेडरूम में जा चुकी होती है और अब अगली सुबह हो जाती है। अगली सुबह होने के बाद उसका पिता नहाने के लिए जाता है और जैसे ही नहाने जाता है वहां पे भयानक आग लग जाती है और आग की लपटें बाहर तक आ रही होती हैं। उसकी बेटी चीख चिल्ला रही होती है, स्थानीय लोग दौड़े चले आते हैं। जब तक वो आग पर काबू पाते हैं तब तक आग अजय कुमार जैन पर काबू पा चुका था। और ये शख्स कोई छोटा मोटा बंदा नहीं था, बल्कि ये एक जाना माना चेहरा और करोड़पति था और इसीलिए पुलिस को भी आते देर नहीं लगी। और उधर बेचारी उसकी बेटी का रो रो कर बुरा हाल हो रहा था, क्योंकि रात को ही उसकी माँ और उसका छोटा भाई शादी अटेंड करने के लिए गए हुए थे और अभी तक सबको ये सिर्फ एक घटना ही लग रही थी। लेकिन जब इसकी पोस्टमार्टम की रिपोर्ट निकल के आती है और फॉरेंसिक इन्वेस्टिगेटर द्वारा उसके घर की इन्वेस्टिगेट करने के बाद जो रिपोर्ट सामने रख देते हैं, उसके बाद तो समझो बेंगलुरु में चक्का जाम हो जाता है, क्योंकि कुछ ऐसा खुलासा हो जाता है जिसकी हम और आप कल्पना भी नहीं कर सकते। तो आओ फिर मिलकर के शुरू से शुरू करते हैं और जानते हैं देश दुनिया के डार्क रियलिटी। तो ये कहानी शुरू होती है कर्नाटक राज्य के बेंगलुरु के राजाजी नगर क्षेत्र से, जहां पे एक छोटा सा परिवार रहता था जिसमें Jai Kumar Jain, उसकी पत्नी पूजा और उसका छोटा बेटा और साथ में एक पंद्रह साल की लड़की सिया। अब Jai Kumar Jain एक छोटे मोटे व्यापारी तो थे नहीं, अच्छे खासे व्यापारी थे, तो इसीलिए पैसों की भी कोई कमी नहीं थी और ना ही परिवार में प्यार की, क्योंकि ज़्यादातर केसेस में हमें यही देखने को मिलता है कि अगर पैसा है तो परिवार में प्यार नहीं और अगर परिवार में प्यार है तो पैसा नहीं। लेकिन इस केस में सब कुछ इक्वल था और इसीलिए शायद कई लोग तो इनको आइडल मानते थे और ये कहते थे कि इनका घर घर नहीं बल्कि स्वर्ग है। और आगे ऐसे ही समय बीत रहा था। समय बीतने के साथ उसकी बेटी भी बड़ी हो रही थी। छोटा सा तो परिवार था, बहुत ही खुशी खुशी से जिंदगी व्यतीत कर रहे थे। Jai Kumar Jain अपनी बेटी को बहुत प्यार करते थे, बहुत ही नाजों से पाला था, कभी गलती से भी उसे एक थप्पड़ तक नहीं मारा था। लेकिन ध्यान देने वाली बात यहाँ पर यह है कि वो पंद्रह साल की लगते हुए भी अट्ठारह उन्नीस साल की एक यंग लड़की लगती थी। अब इसके बाद और समय बीता और वो तारीख आ जाती है, यानी कि सत्रह अगस्त दो हज़ार उन्नीस, ये वो तारीख थी जिस तारीख को उन्हें शादी अटेंड करने के लिए पुंडीचेरी जाना था। अब Jai Kumar Jain तो ठहरे एक बड़े व्यापारी, तो फिलहाल उनके पास समय नहीं था शादी अटेंड करने का, इसीलिए उन्होंने अपने परिवार को ही भेजना जरूरी समझा और पूरी तैयारी की गई। और तकरीबन साढ़े सात बजे वो अपने परिवार वालों को अपनी ही कार से रेलवे प्लेटफॉर्म पे छोड़ने के लिए जाते हैं। लेकिन ध्यान देने वाली बात यहाँ पर यह थी कि उसकी बेटी ने जाने से इनकार कर दिया था और जब पूछा गया कि तुम क्यों नहीं जा रही हो, तो उसने ये बहाना बनाया कि मम्मी और छोटा भाई तो चले जाएंगे, तो यहाँ पर पापा का ख्याल कौन रखेगा, तो इसीलिए मैं नहीं जा रही। ये बात सुनकर के उसके पिता को खुशी हुई। फिलहाल उसके भाई और उसकी माँ को वो रेलवे प्लेटफॉर्म पे छोड़ने के लिए चले जाते हैं एंड then वो छोड़ करके वापस भी लौट आते हैं और सोने से पहले वो अपनी बेटी के साथ खाना खाते हैं एंड then अब सोने का समय हो जाता है। और अब जैसे ही वो सोने के लिए अपने बेडरूम में जाते हैं तो उन्हें ध्यान आता है कि वो तो सोने से पहले एक गिलास दूध पीते हैं। हालांकि अब उनकी वाइफ तो थी नहीं, तो उन्हें लगा कि अब कौन ही उन्हें दूध बना करके देगा। लेकिन अचानक से उनकी बेटी यानी कि सिया दूध लेकर के उनके बेडरूम में चली आती है। ये देख करके उनके पिता बड़े खुश होते हैं। फिलहाल उसकी बेटी वहीं पे दूध रख के अपने बेडरूम में चली जाती है और उनके पिता खुश होकर के वो दूध पी करके आराम से सो जाते हैं। लेकिन बेचारे को नहीं पता था कि आज उनकी आखिरी रात होने वाली है। और अब अगली सुबह हो जाती है। अगली सुबह होते ही उनके आसपास के पड़ोसियों को एक लड़की की चीखने चिल्लाने की, बचाओ बचाओ की आवाज़ सुनाई पड़ती है और ये आवाज़ होती है सिया की, क्योंकि उसके घर के बाथरूम में आग लग चुकी थी और वो आग की लपटें घर से बाहर तक आ रही थी। तब तक स्थानीय लोग वहां पहुंच जाते हैं और जल्दी से आग बुझाने वाले को भी बुलाया जाता है और जब तक आग पर काबू पाया जाता है, पर अफसोस तब तक Jai Kumar Jain आग में समा चुका था। यहाँ पर मैं माफ़ी चाहूँगा, इस तरह की कोई भी वीडियो या फिर फोटो आप सभी के साथ में शेयर नहीं कर सकता। सो इस अपडेट के लिए आप मेरे Telegram या फिर व्हाट्सएप चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इस वीडियो के अपलोड होने के कुछ घंटे बाद ही आपको सारी अपडेट मिल जाएगी, तो जल्दी से ज्वाइन कर लो। खैर, अब तक पुलिस भी वहां पहुंच चुकी होती है। पुलिस वाले आते ही उसकी बॉडी को पहले कब्जे में लेकर के पोस्टमार्टम के लिए भेज देते हैं। उधर उसकी बेचारी बेटी का रो रो कर बुरा हाल था। पुलिस वाले पूछताछ करते हैं उसकी बेटी से। उसकी बेटी रो रो कर सारी कहानी बताती है कि रात में तो सब बढ़िया ही था, सुबह होते ही मेरे पिताजी नहाने के लिए बाथरूम में गए और उसके बाद बिजली से शॉर्ट सर्किट लग गया, जिसके चलते वो इस घटना के शिकार हो गए। हालांकि दरवाज़ा अंदर से लॉक था, इसलिए मैं भी कुछ नहीं कर पाई। फिलहाल पुलिस वालों को यही सच लग रहा था जो उसकी बेटी बता रही थी, लेकिन इन्वेस्टिगेशन करना तो जरूरी था, इसलिए पुलिस वाले सबसे पहले फायर ब्रिगेड वालों से कुछ पूछताछ करते हैं और इसी पूछताछ के दौरान कुछ ऐसी बातें सामने आती है। वो बताते हैं कि मैं तो हैरान हूं कि आखिरकार ये कैसे संभव हो सकता है कि कोई एक व्यक्ति बाथरूम में लगे शॉर्ट सर्किट की वजह से इतनी बुरी तरीके से उसका शिकार हो सकता है। मुझे तो लगता है कि इसके पीछे की कुछ और वजह हो सकती है। अब देखो, Jai Kumar Jain एक अच्छे खासे व्यापारी थे, पैसों की कोई कमी नहीं थी, परिवार भी बहुत खुशी से जिंदगी व्यतीत कर रहा था। तो इस तरीके से देखा जाए तो बहुत सारे उनके दुश्मन हो सकते थे। तो इसीलिए पुलिस वाले अब और भी गंभीरता से इस केस की जांच करनी शुरू कर देते हैं और दूसरी ओर रिपोर्ट के आने का इंतजार कर रहे होते हैं। हालांकि 24 घंटे के अंदर ही रिपोर्ट भी आ जाती है और जैसे ही रिपोर्ट सामने आती है तो पुलिस वाले दंग रह जाते हैं, क्योंकि जो रिपोर्ट कहानी बता रही थी और जो उसकी बेटी ने कहानी बताई थी दोनों अलग-अलग थी। और अब इसीलिए पुलिस वालों को भी कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि आखिरकार ये चल क्या रहा है, बेटी कुछ और बता रही है और रिपोर्ट कुछ और। तो इसीलिए पुलिस वालों ने फॉरेंसिक टीम रिसर्चर्स की मदद लेना जरूरी समझा और समय रहते ही फॉरेंसिक टीम रिसर्चर्स उसके घर पे भेजा जाता है और पूरे घर की बारीकी से जांच की जाती है और साथ में उसके बाथरूम और पर्सनली Jai Kumar Jain के बेडरूम की। दरअसल Jai Kumar Jain के बेडरूम से, उनके बेड से, उनके बेडशीट से कुछ लाल रंग के सैंपल्स मिलते हैं। समझ रहे हो ना मैं क्या कह रहा हूँ? और उसी के साथ दीवारों पर भी वो छींटे मौजूद होते हैं। और अब इस एविडेंस के बाद पुलिस वालों का शक कहीं ना कहीं उनकी बेटी पर ही जा रहा था, क्योंकि घर पर तो उन दोनों के अलावा कोई और मौजूद था ही नहीं। रात में ही उसकी माँ और उसका छोटा भाई पुंडीचेरी शादी अटेंड करने के लिए गए थे। लेकिन यहाँ पर दूसरा पहलू भी हो सकता था कि कोई उनका दुश्मन आया हो और उसकी बेटी जब सो रही हो उसी दौरान ये सब कांड कर गया हो। लेकिन पुलिस वालों को शक इसीलिए उसकी बेटी पे हो रहा था क्योंकि उसकी बेटी ने ये कहानी बताई थी ना कि उसके पिता सुबह जगे भी थे और वो बाथरूम नहाने भी गए थे एंड then फिर ये सब कुछ हुआ, जबकि सैंपल्स तो उसके बेडरूम से ही मिल रहे थे। और दूसरी ओर रिपोर्ट ये बयां कर रही थी कि ये सब कांड होने के बाद ही उसे जलाया गया था। तो इसीलिए पुलिस वालों का शक तो पूरा यकीन में बदलने को ही था, लेकिन फिर भी इन्वेस्टिगेशन करना इसलिए जरूरी था आगे कि इसमें हो सकता था कि कोई और भी शामिल हो। इसीलिए अब पुलिस फिलहाल तो उसे कुछ भी नहीं कहती है और आगे की इन्वेस्टिगेशन जारी रखती है और आसपास के लोगों से पूछताछ करी जाती है कि कहीं किसी ने इनके घर आते जाते किसी को तो देखा होगा। तो पूछताछ के दौरान किसी ने ये बताया कि हाँ, मैंने एक इंसान को देखा है इसके घर पे जाते हुए, जो कि उसी का आसपास के रहने वाला पड़ोसी होता है और उस शख्स का नाम होता है प्रवीण। और जब प्रवीण का नाम इस केस में शामिल हो ही गया तो उससे भी पूछताछ करना पुलिस वालों का हक बनता था। तो पूछताछ के दौरान प्रवीण ने साफ तौर पे बताया कि हाँ, मैं उसके घर पे गया था क्योंकि मैं उसकी बेटी से प्यार करता हूँ और हालांकि मैं तो जल्दी ही वापस लौट आया था। अब ये बात सुनते ही पुलिस वालों के कान खड़े हो गए कि भाई एक नाबालिग लड़की का एक बालिग लड़के के साथ चक्कर है, हो ना हो कहीं ना कहीं ये तो इन्वॉल्व होंगे ही। हालांकि इन दोनों को पकड़ने से पहले ही पुलिस वालों को अपने शक को यकीन में बदलना जरूरी था, तो इसीलिए कॉल डिटेल्स उन दोनों की निकाल ली जाती है। और जब कॉल डिटेल्स निकाली जाती है तो शक यकीन में बदल जाता है कि इस घटना को अंजाम देने वाले कोई और नहीं बल्कि उसकी बेटी और प्रवीण ही है। और अब इसीलिए पुलिस वाले बिना किसी देरी के उन दोनों की बारात साज करके दोनों को थाने ले आती है। अब दोनों को अलग-अलग रूम में बिठाया जाता है क्योंकि उसकी बेटी नाबालिग पंद्रह साल की होती है तो उसे अलग तरीके से ट्रीटमेंट देनी थी और इधर प्रवीण की अलग तरीके से सेवा पानी करनी थी। तो सेवा पानी के दौरान वो सच्चाई बताना शुरू करता है। यहीं से कहानी थोड़ी और पीछे चली जाती है जब ये लड़की बेंगलुरु की ही एक इंटरनेशनल स्कूल में स्टडी कर रही होती है और पास के ही एक कॉलेज में प्रवीण नाम का लड़का बीकॉम कर रहा होता है। अब इन दोनों की दोस्ती तब हो जाती है जब दोनों को ये पता चलता है कि वो दोनों एक ही जगह से एक ही रास्ते से अपने स्कूल कॉलेज के लिए निकलते हैं। तो धीरे धीरे दोनों में दोस्ती होती है। अब दोस्ती होने के बाद दोनों का साथ में आना जाना शुरू हो गया, दोनों का मिलना जुलना शुरू हो गया और जिस दिन ये नहीं मिल पाते थे दोनों की लंबी लंबी बातें होनी शुरू हो गई, जिसे देखकर उसके पिता काफी परेशान रहने लगे कि आखिरकार ये इतनी लंबी बातें करती किससे है। वैसे आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि प्रवीण के पिता को एक बार नौकरी से निकाल दिया गया था, हालांकि उसे अच्छे खासे पैसे भी मिल चुके थे, तो उन्हीं पैसों को प्रवीण के नाम से जमा कर दिया गया था बैंक में और उन्हीं ब्याज से उनका घर खर्च भी चल रहा था।
अब मैं आपको इस कहानी में ये बात क्यों बता रहा हूँ, ये आपको आगे कहानी के साथ में पता चलेगा। खैर, जब उसके पिता यानी कि Jai Kumar Jain जी को उसके कॉल पे लंबी लंबी बातें करना समझ में नहीं आ रही थी कि ये किससे बातें करती है और क्यों, तो इसीलिए इसका पता लगाना उन्होंने जरूरी समझा। और पता लगाने के बाद ये पता चला कि उन्हीं के आस पड़ोस में रह रहे एक प्रवीण नाम के लड़के से उसकी बेटी बात करती है, उसका रास्ते में मिलना जुलना होता रहता है। जब यह बात पता चले तो उसने अपनी बेटी को पहले तो बहुत ही प्यार से समझाया, क्योंकि वो अपनी बेटी से बहुत प्यार करते थे, कभी भी उन्होंने थप्पड़ तक नहीं मारा था। लेकिन वो कहाँ समझने वाली थी, वो तो उसके प्यार में पागल हो चुकी थी। हालांकि अपने पिता के सामने किसी से भी बात नहीं करती थी, ऐसा दिखावा करती थी ताकि पिता को ये लगे कि वो अब सुधर चुकी है, वो किसी से भी बात नहीं करती है। अब सिया को मॉडलिंग करना काफ़ी पसंद था, जिसके चलते वो छिप छिपा कर मॉडलिंग करती और छोटे कपड़ों में भी फोटोशूट वगैरह करवाया करती थी। हालांकि ये बातें उसके घर वालों को नहीं पता थी और इसीलिए परवीन नाम का लड़का उन पैसों को अपनी गर्लफ्रेंड पर उड़ाया करता था जो कि उसके पिता ने उसके नाम से जमा करवा रखे थे। और अब ऐसे ही समय बीतता जाता है और एक दिन ऐसा भी आ जाता है जब जय कुमार जी को अपनी परवरिश पर ही शक होना शुरू हो जाता है, क्योंकि उसकी बेटी ने कुछ ऐसा कारनामा ही कर दिया था। दरअसल सिया ने अपने घर पे ये बात बताई कि वो अपने सहेलियों के साथ पाँच दिनों के लिए मुंबई ट्रिप पे जा रही है और दूसरी ओर चली जाती है अपने बॉयफ्रेंड के साथ। हालांकि ये बात सिर्फ उसकी माँ को ही पता होती है कि वो अपनी सहेलियों के साथ मुंबई ट्रिप पे गई है। अब पाँच दिनों की बात थी तो उसके पिता को भी पता चल ही गया कि वो घर पे मौजूद नहीं है, इसीलिए हालचाल पूछने के लिए सीधा उसने सहेली को ही कॉल कर लिया और सहेली को कॉल करने के बाद उसकी सहेली ने सामने से जवाब दिया कि वो तो हमारे साथ आई ही नहीं, बल्कि वो परवीन के साथ मुंबई गई है मॉडलिंग करने के लिए। अब साधारण सी बात है दोस्तों कि यहाँ पर कोई भी पिता होगा तो उसका खून खौल ही उठेगा कि उसकी बेटी बताए कुछ और, करे कुछ और, और तो और वो नाबालिग होते हुए अपने बॉयफ्रेंड के साथ पाँच दिनों के लिए ट्रिप पे चली जाए। खैर, जब वो घर वापस आती है तो उसे अच्छे से डांट फटकार लगाने के साथ एक दो थप्पड़ भी लगाया जाता है, जो कि मेरे ख्याल से ज़रूरी भी था, और उसका Mobile भी जब्त कर लिया जाता है। फिर उसके बाद उनका Mobile पे बात होना बंद हो जाता है। हालांकि जब स्टडी करने जाते थे तो वहाँ पे उनका मिलना जुलना अभी चल ही रहा था और उसी दौरान जब उसके बॉयफ्रेंड परवीन को ये पता चल जाता है कि इसका फ़ोन अब जब्त कर लिया गया है, तो उन्हीं पैसों का इस्तेमाल करते हुए परवीन उसे एक अच्छा खासा स्मार्टफोन गिफ्ट कर देता है। और फिर से वही बातों का सिलसिला शुरू हो जाता है। इस बार वो सामने तो बात कर नहीं सकती थी, वो छिप करके रातों को कंबल ओढ़ के बातें किया करती थी और ऐसे ही कई दिन बीते। लेकिन इस बार फिर से उसके पिता ने रात को बात करते हुए पकड़ लिया और उसे फिर से अच्छे से दो तीन थप्पड़ मार करके उसका फ़ोन जब्त कर लिया। लेकिन यही वो थप्पड़ था जो कि उसके मन के अंदर बदले की भावना पैदा कर गई। और अब अगली सुबह होती है, वो स्टडी करने तो जाती ही है, रास्ते में दोनों मिलते हैं। अब वहां जा करके अपने बॉयफ्रेंड के साथ वो रोना धोना शुरू करती है कि मेरे साथ ऐसा हो रहा है, वैसा हो रहा है, आए दिन मैं अपने पापा की बातें सुनती हूँ, डांट फटकार रोक टोक से मैं बहुत तंग आ गई हूँ, मुझे अब अपने पिता से आज़ादी चाहिए।
अब यहाँ से दोनों का खेल शुरू हो जाता है और यहीं से दोनों ने मिलकर के प्लानिंग शुरू कर दी थी। और आगे सिया ने बताया कि इस घटना को अंजाम देने से एक महीने पहले से ही उन्होंने तैयारी शुरू कर दी थी कि कैसे इस घटना को अंजाम देना है और वो एक सरल और साधारण तरीका ढूंढ रहे थे इस घटना को अंजाम देने का। अब उनको तरीका तो मिल चुका था, लेकिन मौका नहीं। और ये मौका मिला ठीक 17 अगस्त 2019 को, जब उनकी फैमिली को शादी अटेंड करने के लिए कहीं दूर जाना था, लेकिन वो बहाना करके रुक जाती है। और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि वो अपने पिता को दूध का गिलास दे करके सोने चली गई थी और उसी दूध के गिलास में तकरीबन छह अलग अलग तरह की नींद की गोलियां मिलाई गई थी। और अब जैसे ही Jai Kumar Jain वो दूध पी करके सोते हैं तो वो इतनी गहरी नींद में सो जाते हैं जिसके चलते उन्हें भी नहीं पता चलता कि उनके साथ अब क्या क्या हो रहा है। अब जैसे ही वो नींद में सो जाते हैं तो उसकी बेटी जल्दी से कॉल करके अपने बॉयफ्रेंड परवीन को कॉल करके बुला लेती है। उसका बॉयफ्रेंड खाली हाथ नहीं आता, बल्कि वो हाथ में एक बहुत ही तेज धार हथियार लेकर के आता है। इधर उसकी बेटी भी कम नहीं होती है, वो जल्दी से किचन जा करके सेम वैसा ही हथियार उठा लाती है और दोनों मिलकर के जय कुमार जी पर टूट पड़ते हैं। और ये सारा कार्यक्रम तकरीबन रात को ही हो रहा होता है। पूरी साफ सफाई तो वो कर ही चुके होते हैं, फिर अगली सुबह हो जाती है। अगली सुबह होते ही सिया पास के ही पेट्रोल पंप से दो तीन बोतलें पेट्रोल की भरवा लाती है और उन्हीं पेट्रोल को उसके ऊपर डाल करके फिर आगे क्या होता है ये सारी बातें तो मैंने आपको शुरू में ही बता दी थी। लेकिन हैरानी की बात तो ये सुनो गाइस, जब दोनों की सच्चाई बाहर आ जाती है, दोनों को कोर्ट में पेश किया जाता है, वहां पर लड़की को लेकर के नाबालिग का रोना गाया जाता है और उसे बाल सुधार गृह में भेज दिया जाता है, जबकि लड़के को तो आजीवन कारावास। हालांकि ये लड़की अब आज़ाद भी घूम रही होगी। लेकिन मुझे ये नहीं समझ में आ रहा कि इस घटना को लेकर के दोनों एक जैसे ही जिम्मेदार थे तो भाई ये भेदभाव क्यों किया जाता है, मुझे समझ में नहीं आ रहा। सो अगर आपको समझ में आ रहा हो तो प्लीज़ यार कमेंट करके बता दो, मुझे भी पता चल जाएगा। और हाँ, टेलीग्राम और व्हाट्सअप चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जाकर के फटाक से ज्वाइन कर लो, वहां पे आपको इसकी अपडेट मिल जाएगी और आने वाली वीडियोस की भी अपडेट मिलती रहेगी। और मेरा इंस्टाग्राम हैंडल भी है, वहां पर भी फॉलो कर लेना। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। जय हिंद।